नमस्कार आप देख रहे हैं जीबेंट 24 और मैं हूँ आपके साथ रीशु चौधरी आईए नज़र डालते हैं फटापर खबरों पर फ्रांस के राश्चुपती इमानवल मैक्रो के साथ 25 जनवरी को जैपूर जाएंगे पीम मोदी चीन की यून्यान प्रांत में भुस्खलन से मन्नेवालों की संख्या बढ़कर हुई ग्यारत एलन मस्क ने किया यूएनसी में भारत की स्थाई सदस्यता का समथ है शेर बाजार में भारत बना चौथा सबसे बड़ा बाजार हौंग को पचार 23 जन्वरी को कोहरे की कारण देरी से चल रही है दिल्ली आने वाली 28 ट्रेडे दिली में कोहरे की घनी चादर आईजी आई पर कम विजिबिलिटी के कारण कई फ्लाइट्स हुई आयोध्या में राम लला के दर्शन कोम्रा जनसला अमेरिका के शिकागों के पास दो जगों पर साथ लोगों की गोली मार कर हत्या यमन में उती विद्रोहियों के आठ ठिकारों पर अमेरिकी बलों ने किया हमला मजदूर अत्या मामली में मुखतार अंसारी के खिलाफ सुनवाई आप के लिए वस इतना ही है ऐसे ही देश और दुनिया से जुड़ी तमाम बड़ी खबरों को जानने के लिए आप बने ड़ी है हमारे साथ और देखते रहिए जी बेट और इपो झाल